उठती है किरणों के ऊपर कोमल किस लय की छाजन सी, स्वर का मधु निस्वन रंध्रों में जैसे कुछ दूर बजे बंसी। नमस्कार, भारतवाणी से मैं कविता स्वागत करती हूँ आप सबका। महाकवि जयशंकर प्रसाद रचित कामायनी महाकाव्य पर आधारित मेरी इस श्रृंखला की 21वीं कड़ी में काम सर्ग का तीसरा चरण है। कुछ उलझे हुए हैं मनु अपने विचारों में। उनके जीवन में श्रद्धा का आना मानो समाधान बनकर आया था उनके एकाकीपन का, मानो प्रसाद बनकर आया था उनके यज्ञ तप कर्म का। उनका एक स्वप्न आकार ले उनके सामने था, प्रतीक्षा मिट गई थी, लेकिन उससे आगे क्या, ये तो उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था। उठने को आतुर हैं पर मार्ग क्या हो नहीं जानते, तैयार नहीं है उस मार्ग में आने वाले अनुभवों के लिए, चुनौतियों के लिए, क्योंकि अब उस मार्ग पर उन्हें अकेले नहीं बल्कि श्रद्धा के सानिध्य में चलकर आगे बढ़ना है। कुछ यही सब सोचते सोचते रात्रि भी बढ़ चली है सुबह की ओर। निद्रा को छोड़ कर्म पथ को आलोकित करती हुई। शुक्र को यानी प्रेम के प्रतीक प्लैनेट वीनस को, भोर के तारे को आकाश में देख रहे हैं मनु और उसे देखते हुए सोच रहे हैं कि अवश्य ही यह संकेत है कि बीती रात के मधुर स्वप्नों को साकार करना होगा। नीरवता को, मौन को शब्दों से भरना होगा। उठती है किरणों के ऊपर कोमल किस लय की छाजन सी, स्वर का मधु निस्वन रंध्रों में जैसे कुछ दूर बजे बंसी। उठती है किरणों के ऊपर कोमल किस लय की छाजन सी, स्वर का मधु निस्वन रंध्रों में जैसे कुछ दूर बजे बंसी।
उषा का आगमन हो गया है। उस अक्षय निधि की अर्थात सूर्य की किरणों का स्पर्श पाते ही आह्लादित हो उठी है प्रकृति। नई कोपलें, पेड़ पौधों की वल्लरियां आतुर हैं छा जाने के लिए उन पर एक एक छाजन की तरह, एक छप्पर की तरह। आपने देखा होगा कि कोपलों का रुख उसी ओर होता है जहाँ से सूर्य निकलता है। उसी दिशा में बढ़ते हैं ज़्यादातर बेलें, पेड़ पौधे। मानो थाम कर उन किरणों को सवार हो उन पर, निकल जाना चाहते हो उस पार। भोर के मधुर स्वर ऐसे बिखरे हैं वातावरण में, मानो भैरव भैरवी का संगम हो, जो दूर कहीं किसी की बंसी से बहा चला आ रहा हो। ऐसा लगता था जैसे ऊपर खुला आकाश, ये सारा ब्रह्मांड ही वो बांसुरी है, जो कुछ थोड़े छटते हुए से तारे टिमटिमाते हुए दिखाई दे रहे हैं, उसी बांसुरी के छिद्र हैं। और ये सब शायद संकेत है मनु के लिए कि ऋतुएं, प्रकृति, सौंदर्य सबका ध्येय केवल और केवल नवनिर्माण है। सबका अपना अपना कर्म चक्र है, कर्म पथ है, और इस नवनिर्माण में उनका भी योगदान अपेक्षित है, प्रतीक्षित है। सब कहते हैं खोलो खोलो, छवि देखूंगा जीवन धन की, आवरण स्वयं बनते जाते हैं, भीड़ लग रही दर्शन की। सब कहते हैं खोलो खोलो, छवि देखूंगा जीवन धन की, आवरण स्वयं बनते जाते हैं, भीड़ लग रही दर्शन की। तो यहाँ दृश्य है सुबह होने से पहले के आकाश का, थोड़ा गहराया हुआ सा, कहीं कहीं झिलमिलाते तारों के पर्दे में है आवरण लिए हुए नक्षत्र तारों का, और कहीं कहीं उस आवरण को हटा तैयार है एक नई सुबह की ओर। सब ओर से बस यही पुकार है कि इस आवरण को खोल दो, अब देखने दो छवि उस जीवन धन की, अनुभव करने दो उसकी ऊर्जा का विश्व भर को। आवरण के इस पार है वो जीवन धन, और उस पार मानो एक भीड़ सी लगी हुई है एक मंदिर के बाहर उस दिव्य तेज के दर्शन के लिए उत्सुक। तो कौन है उस मंदिर का देव?
ये कोई और नहीं, वही उद्बुद्ध क्षितिज से उगता हुआ उषा का रहस्य है, उगता हुआ दिवाकर, क्योंकि सबको देखनी है उस जीवन धन की छवि। और इस होड़ में न चाहते हुए भी एक दूसरे की ओट कर रहे हैं, दृष्टि बाधक बन रहे हैं। आवरण हटाते हटाते स्वयं आवरण बन गए हैं। मनु के लिए भी इस ब्रह्म मुहूर्त के साथ आ रही है एक नवजीवन की आशा, एक उमंग, एक नवीन ऊर्जा का संचार, और जिसके स्वागत के लिए मनु है तैयार, किंतु मार्गदर्शन की अपेक्षा रखते हैं इस जीवन धन से।
चांदनी सदृश खुल जाए कहीं, अब गुंठन आज संवरता सा, जिसमें अनंत कल्लोल भरा, लहरों में मस्त विचरता सा।
चांदनी सदृश खुल जाए कहीं, अवगुंठन आज संवरता सा, जिसमें अनंत कल्लोल भरा, लहरों में मस्त विचरता सा। एक बहुत ही सुंदर कल्पना उठी है यहाँ चाँद को और उस अक्षय निधि सूर्य को लेकर, कि जैसे चाँद के रहते हुए भी चांदनी के साथ साथ नक्षत्र तारे भी उस दिव्य आभा को, उसके स्रोत को देख पाते हैं, उसका अनुभव कर पाते हैं। तो अब क्यों नहीं, उस अक्षय निधि ने शायद एक आवरण डाल दिया है उन पर। क्यों इस जीवन धन के दर्शन दुर्लभ हैं हम नक्षत्रों को? तो कामना करते हैं मनु कि यदि इस अक्षय निधि पर पड़ा हुआ पर्दा उसी प्रकार खुल जाए जिस प्रकार चंद्रमा के ऊपर से चांदनी का पर्दा हट जाए, तो वह अनंत आलोकमयी अक्षय निधि प्रकाश की लहरों में मस्ती के साथ विचरती हुई प्रकाश के उस अनंत समुद्र के समान दिखाई दे। तो फैल जाए ये ऊर्जा लहरों में मस्त विचरते हुए हवा के झोंकों में स्वच्छंद बहते हुए एक अनंत कल्लोल की तरह, एक तरंग के समान।
अपना फेनिल फन पटक रहा, मणियों का जाल लुटाता सा, उनिंद्र दिखाई देता हो, उन्मत्त हुआ कुछ गाता सा।
फिर उसी कल्पना को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं प्रसाद जी कि वो गहरा आकाश जो अब तक अवगुंठन अर्थात घूंघट समान था, बिखर गया है, चारों ओर फैल गया है एक अनंत समुद्र के समान, जिसमें झाग से भरे हुए शेषनाग के फनों के समान फेन युक्त ऊंची लहरें उठ रही हैं, जिसमें लहरों से बिखेरने वाली मणियों के समान ग्रह नक्षत्र इधर उधर फैल रहे हैं और जिसकी उमड़ती हुई लहरें मस्ती के साथ झूमते हुए शेषनाग के हजारों फनों से निकलने वाली ध्वनि के समान गरज रही हैं। वो फेन युक्त फन जो पटक पटक कर अपनी मणियां बिखेर रहा है, एक जाल सा बुन दिया है उसने सितारों का, लेकिन वो मणियों का जाल ढके हुए है उस एक महामणि को जिसकी प्रतीक्षा में है विश्व। उस नाग के फन पटकने की क्रिया बिल्कुल वैसे ही है जैसे नींद में ऊँघते हुए हमारा सिर बार बार आगे को झटका खाता है। मनु उस नींद को नकारते हैं, जागृत रहने का प्रयत्न करते हुए कभी कभी संभल जाते हैं थोड़ी देर के लिए, लेकिन उस उनींदी पर भला काबू कहाँ। फिर फिर हमारा सिर झटकता है आगे की ओर, मानो नाग अपना फन पटक रहा हो। तो अब ये अवस्था या तो नींद के कारण हो सकती है या फिर नशे के कारण, उन्माद के कारण। और फिर उस उन्मत्तता में ऐसे लगता है कि गुनगुना भी रहा है कोई। सृष्टि की बिखर रही है स्वर लहरियां, वो बंसी, वो कल्लोल, शायद इसी उन्मादी का मस्ती भरा तराना है।
जो कुछ हो मैं न संभालूंगा इस मधुर भार को जीवन के, आने दो कितनी आती है बाधाएं दम संयम बन के।
जो कुछ हो मैं न संभालूंगा इस मधुर भार को जीवन के, आने दो कितनी आती हैं बाधाएं दम संयम बन के। प्रेम भाव प्रबल हो रहा है उनके भीतर श्रद्धा के प्रति, जिसे वो कभी भार समझते हैं तो कभी उसे मधुर भी मान लेते हैं। लेकिन तप संयम में बिताया उनका अब तक का जीवन उनको कभी-कभी रोकने लगता है। उसी भाव से लड़ते हुए स्वयं को श्रद्धा के साथ भावी जीवन के लिए तैयार करते हुए, खुद को चुनौती देते हुए, अपनी इच्छा शक्ति को और दृढ़ करते हुए कहते हैं कि अब चाहे जो हो मैं स्वयं को रोकूंगा नहीं।
इतने समीप है लक्ष्य मेरे और इतना मधुर है वो भविष्य, वो तप संयम का प्रसाद कि अब चाहे जो बाधाएं आए इस मार्ग में, उनके अपने भीतर से या फिर बाहरी शक्तियों के माध्यम से, चाहे कितना भी भार समान प्रतीत हो रहा हो मुझे अभी वो सब, किंतु मैं उसे उठाऊंगा, भार समझकर नहीं बल्कि आभार व्यक्त करके उस शक्ति का जिसने दिया है मुझे ये अमूल्य उपहार।
नक्षत्रों तुम क्या देखोगे, इस उषा की लाली क्या है, संकल्प भरा है उनमें, संदेहों की जाली क्या है।
तो बस फिर अपने निश्चय को कुछ और दृढ़ करके मुखातिब हो रात्रि के आसमान से कहते हैं उलाहना देते हुए मनु के नक्षत्रों तारागणों, तुम क्या जानो कि उषा की लालिमा क्या होती है। तुमने कब देखा सूर्योदय की उस स्वर्णिम आभा को? कितने भी आवरणों में ढक लो उसे, कितने भी अवगुंठनों में क्यों न छिपा लो उसे, कितना भी फन पटको नींदी में, जागते रहने की चेष्टा में, परंतु उसे रोक पाना तुम्हारे वश में नहीं। और जब तुमने उसे देखा ही नहीं, जाना ही नहीं, तो संदेह किस बात का? लगता है तुम्हारा संकल्प डोल रहा है, तुम्हारा संदेह निराधार है, व्यर्थ है। जिस हृदय में संकल्प आ गया हो उसमें संदेह का कोई स्थान नहीं होता। तुम देखना सब संदेहों के जाले छंट जाएंगे स्वतः ही जब संकल्प का सूर्योदय सम्मुख होगा। नक्षत्र तारागण क्योंकि रात्रि में ही दिखाई देते हैं, जब संसार सो रहा होता है तो उस संसार का कल्लोल, उसमें होता हुआ वो जीवन का संचार, उसमें उठती वो सांसारिक सुख सौंदर्य की लहरें तरंगे, भला वो कहाँ देख सकता है अथवा कहाँ अनुभव कर पाता है। ठीक वैसे ही जैसे दम शम वाले संयमी तपस्वी भला क्या जाने प्रेम के माधुर्य रस को। तात्पर्य यही है कि मनु अब तैयार है अपना तपस्वी वाला बाना उतारने को और आतुर हैं प्रेयसी के आंचल की छांव में शेष जीवन बिताने को, श्रद्धा के प्रेम की डोर में बंध जाने को।
कौशल यह कोमल कितना है, सुषमा दुर्भेद बनेगी क्या, चेतना इंद्रियों की मेरी मेरी ही हार बनेगी क्या।
तो मनु की मनोवृत्ति मानव स्वभाव की परिचायक तो है ही, जो पल पल विरोधाभास से ग्रसित होता रहता है। कोई भी कदम उठाने से पहले न जाने कितनी बार हाँ और ना के, सही और गलत के बीच डोलता रहता है। वही दशा है मनु की। अभी अभी तत्पर थे सब बंधनों को, तप संयम को छोड़ प्रेम मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए, और देखिए अभी फिर से एक भ्रम ने आ घेरा है उन्हें। कहते हैं कि प्रकृति का ये कौशल कितना कोमल है, ये वसंत ऋतु, इसका आकर्षण कहीं कोई माया जाल तो नहीं है जो मुझे पथ भ्रष्ट करने के लिए ही बुना गया है। शायद संभवतः एक सम्मोहन क्रिया है ये प्रकृति की। क्या रहस्य है इसका? यह सुषमा अत्यंत दुर्भेद्य सी प्रतीत होती है। इसे भेद कर इसके रहस्य को समझ पाना असंभव सा लगता है। क्या कभी समझ पाऊंगा मैं इसकी मंशा? क्या कभी जान पाऊंगा उस परम शक्ति की क्या है मुझसे अपेक्षा? एक पहेली बन गया है मेरा जीवन। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी इंद्रियों की चेतना, उनकी जागृति मेरा पतन बन जाए। अब तक तो इंद्रिय दमन में ही मेरी विजय थी, उसी का संचित बल है मेरे पास, किंतु उस पथ से विमुख होकर इंद्रियों के वश में आकर कहीं मेरी पराजय ना हो जाए। उनका मन बट चुका है, बट रहा है बार बार। एक मन कहता है कि बने रहो अपने ज्ञान और संयम के मार्ग पर, और दूसरा कहता है कि स्वीकारो इस परिवर्तन को, इंद्रियों को स्वतंत्र करो, आनंद लो प्रकृति के श्रृंगार का। परिवर्तन ही है महासृष्टि का नियम और प्रेम ही है नवजीवन का आधार।
पीता हूँ, हाँ मैं पीता हूँ, यह स्पर्श रूप रस गंध भरा, मधु लहरों के टकराने से ध्वनि में है क्या गुंजार भरा।
तो जो मनु के मन के भीतर एक द्वैधी भाव उठ रहा है, एक असमंजस की स्थिति, उसने शायद अब एक नई दिशा पकड़ ली है और शायद यही तरीका है मन के एकीकरण का भी। तो अपने उस मन से अब कह रहे हैं मनु, जो थोड़ी देर पहले उन्हें संयम के मार्ग की ओर खींच रहा था, उलाहना दे रहा था, लेकिन अब उसी के सामने तन कर खड़े हो गए हैं, स्वीकारते हुए कि हाँ मैं हूँ एक प्रेमी भ्रमर जो उपवन में सजे फूलों के स्पर्श का, रूप रस गंध का, उनके मादक मधु का प्यासा है। यदि मुझे सब इंद्रियां दी गई हैं तो इन इंद्रिय सुख स्पर्श के दर्शन से, श्रवण के गंध के रसास्वादन के अनुभव से इस आनंद से तुम मुझे वंचित नहीं रख सकते। एक विद्रोही युवक की सी मनस्थिति है मनु की, जिसको उसकी जिद से हिला पाना बहुत कठिन होता है। तो उदाहरण दे रहे हैं लहरों के समुद्र तट से टकराव का, उस गुंजार का जो पैदा होती ही है उस टकराव से। यदि लहरों का सागर तट से ये मिलन न हो तो ये ध्वनि कैसे भरेगी वातावरण को अपनी गूंज से। सृष्टि का नियम है मिलन, तो क्यों मैं नकार दूं इस मिलन को, क्यों न स्वीकारूं उसे और भर दूं कल्लोल इस विश्व में, कुछ और भर दूं रंग इस वसंत में, बह जाऊं इस मधुर सुगंध की धारा में और पान करूं उस प्रेम रस का जो आज मेरे लिए समर्पित है। कल का क्या पता, ये हो ना हो।
तारा बनकर यह बिखर रहा क्यों सपनों का उन्माद, अरे मादकता माती नींद लिए, सो मन में अवसाद लिए।
न जाने कितनी रातें बिताई थी मनु ने नीरवता में, कितने स्वप्न देखे थे किसी के सानिध्य के, किसी से अनुभव बांटने के, कुछ कहने सुनने के, उन सबको याद कर रहे हैं। ऐसा लग रहा है उन्हें कि ये आसमान में बिखरे नक्षत्र तारागण उनके वही स्वप्न हैं, वही आशाएं हैं, लेकिन क्या मैं उन्हें यूं ही बिखरे रहने दूं, बिखर जाने दूं? समय है उन्हें समेटने का, उन्हें अपने आलिंगन में भरने का। क्यों मैं उनसे मुंह मोड़ कर पहले की भांति मन में अवसाद लिए, दुख और निराशा लिए सोता रहूं? अपने स्वप्नों की मादकता को फिर डुबो दूं नींद की गहराई में? क्या लाभ होगा इससे? पछतावे के अलावा कुछ शेष नहीं रहेगा। मैंने खुद यह वरदान मांगा था, रात्रि के साथ जाग कर, सपने बुन कर, और अब जब प्राप्ति हो गई है मुझे उस वरदान की, तो मैं उसे ठुकरा कर अपने हाथ पीछे खींच लूं, तो क्या निरादर न होगा ईश्वर के उस प्रसाद का? तपस्वी होना मेरे एकाकीपन की नियति थी, लेकिन अब जब मैं एकाकी नहीं, तो क्यों मैं तपस्वी होकर जीने के लिए स्वयं को बाध्य करूं? प्रश्न कर रहे हैं, क्यों जीऊं मन में अवसाद लिए?
चेतना शिथिल सी होती है उन अंधकार की लहरों में, मनु डूब चले धीरे धीरे रजनी के पिछले पहरों में।
रात धीरे धीरे समाप्त होने जा रही थी, लेकिन विचारों की लड़ियों में उलझे अपने ही मन के द्वैधी भाव की रस्साकशी में फंसे अब कुछ थक गए थे मनु। संकल्प भी था, संदेह भी, उल्लास भी, उदासी भी, आतुरता भी थी और झिझक भी, जिद भी थी, लेकिन असमंजस भी। जागने का पल समीप था, लेकिन फिर भी चेतना उनकी शिथिल सी पड़ रही थी। साक्षात्कार का पल समीप था, लेकिन कुछ था जो उन्हें अब भी रोक रहा था सामना करने के लिए। डूब चले थे रात्रि के पिछले प्रहरों में, याद करते हुए अपना अतीत और सुलझाते हुए वर्तमान की गुत्थियां।
उस दूर क्षितिज में सृष्टि बनी, स्मृतियों की संचित छाया से, इस मन को है विश्राम कहाँ, चंचल यह अपनी माया से। इस मन को है विश्राम कहाँ, चंचल यह अपनी माया से।
तो दूर कहीं क्षितिज पर धरती और आसमान मिलते दिखाई दे रहे थे, और यह मिलन ही तो सृष्टि का प्रतिबिंब है, जिसे निरंतर देखते देखते मनु अपनी स्मृतियों की संचित छाया में डूबते जा रहे थे। अतीत की एक एक याद सहेज कर संचय करके रखी हुई थी, मानो एक एल्बम हो उनके पास जिसके पन्ने पलट के वो देख रहे थे, जैसे कि दृश्य चल रहे हों एक पर्दे पर, और आधार बनाकर उन्हें अपने अतीत का खो गए थे वो अपने मन की कल्पना में। सोच रहे थे वो जिस नियति ने उन्हें देवत्व दिखाया और फिर प्रलय, और फिर प्रलय से भी जिलाया, एकमात्र उन्हें चुना। कर्म पथ की खोज में फिर भटके वर्षों, तप बल का कर फिर से संचय, डूब गए एक नवीन कल्पना में। और फिर एक दिन कल्पना भी साकार हो गई श्रद्धा के रूप में। संकेत था यह नियति का कि मनु अकेले नहीं बचे थे, और श्रद्धा का होना ही अपने आप में यह कह रहा था कि वो एक दूसरे के लिए ही बने थे और निरंतर चल रहे थे एक दूसरे की ओर। लेकिन मन भला कब विश्राम लेता है? चंचल है, चलायमान है, मजबूर है मनु अपने मानव स्वभाव से, भटकने की आदत है उसे। फैसले की घड़ी ही अब यह तय करेगी कि कौन सा पलड़ा भारी रहा।
तो चलिए छोड़ते हैं मनु को उनके इस चंचल मन के साथ, क्योंकि उस पर तो खुद उसके बनाने वाले का भी कोई जोर नहीं। अब तो बस प्रतीक्षा है उस निर्णायक पल की जब सम्मुख होंगे श्रद्धा और मनु। शीघ्र लौटूंगी काम सर्ग के अगले भाग के साथ, प्रतीक्षा कीजिएगा। लेकिन सदा की तरह जाने से पहले दोहरा लेते हैं आज के पढ़े हुए सभी पद।
उठती है किरणों के ऊपर कोमल किस लय की छाजन सी, स्वर का मधु निस्वन रंध्रों में जैसे कुछ दूर बजे बंसी। सब कहते हैं खोलो खोलो, छवि देखूंगा जीवन धन की, आवरण स्वयं बनते जाते हैं, भीड़ लग रही दर्शन की। चांदनी सदृश खुल जाए कहीं, अब गुंठन आज संवरता सा, जिसमें अनंत कल्लोल भरा, लहरों में मस्त विचरता सा। अपना फेनिल फन पटक रहा, मणियों का जाल लुटाता सा। उनिंद्र दिखाई देता हो, उन्मत्त हुआ कुछ गाता सा।
जो कुछ हो मैं न संभालूंगा इस मधुर भार को जीवन के, आने दो कितनी आती है बाधाएं दम संयम बनके। नक्षत्रों तुम क्या देखोगे, इस उषा की लाली क्या है, संकल्प भरा है उनमें संदेहों की जाली क्या है। कौशल यह कोमल कितना है, सुषमा दुर्भेद बनेगी क्या, चेतना इंद्रियों की मेरी, मेरी ही हार बनेगी क्या। पीता हूँ हाँ मैं पीता हूँ, यह स्पर्श रूप रस गंध भरा, मधु लहरों के टकराने से ध्वनि में है क्या गुंजार भरा।
तारा बनकर यह बिखर रहा, क्यों सपनों का उन्माद अरे। मादकता माती नींद लिए, सो मन में अवसाद लिए। चेतना शिथिल सी होती है उन अंधकार की लहरों में, मनु डूब चले धीरे धीरे रजनी के पिछले पहरों में। उस दूर क्षितिज में सृष्टि बनी, स्मृतियों की संचित छाया से। इस मन को है विश्राम कहाँ, चंचल यह अपनी माया से। इस मन को है विश्राम कहाँ, चंचल यह अपनी माया से।
जय शंकर, जय भारत।